सो हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारी इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों स्पेशली फाइनली काफ़ी दिनों के बाद आपके CRPF head constable ministerial और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो की दोस्तों 22 तारीख से यानी कल से पेपर स्टार्ट है। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यानी अभी तक आपने जो पढ़ा, क्या नहीं पढ़ा, आपने क्या किया क्या नहीं किया, अब लास्ट पॉइंट पे लास्ट टिप्स की बारी है। यानी स्पेशली जो भी कैंडिडेट 1428 पोस्ट की वैकेंसी के फॉर्म को फिलअप किए थे, जिनका परीक्षा कल से यानी 22 तारीख से स्टार्ट है, तो स्पेशली दोस्त आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एग्जाम सेंटर पे जाने से पहले आपको देखनी ज़रूरी है, अन्यथा आप थोड़ी सी समस्या में पड़ जाओगे। जैसे सबसे पहले अभी तक के जो कैंडिडेट्स जिनका भी पेपर कल होने वाला है, आपको सबसे पहला जो चीज़ ध्यान रखना है दोस्तों कि आपके इस पेपर में टोटल कितने क्वेश्चंस होने वाले हैं, तो इसमें दोस्तों आपके टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, और आपकी टाइमिंग मिलेगी 90 मिनट्स। लेकिन जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस पेपर में निगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखते हुए आपको क्वेश्चन को बनाना है। ध्यान रखिएगा आपके चार सेक्शन है इसमें, ठीक है, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर के चार सेक्शन है। तो स्पेशली आपको ट्राई करना है ना कि आप जितने पहले, सबसे पहले दोस्तों आपको ट्राई करना है कि रीजनिंग और एप्टीट्यूड वाला सेक्शन बना लो, जनरल एप्टीट्यूड वाला सेक्शन, ठीक है। ये दो सेक्शन ऐसे हैं जो कि आपके स्कोरिंग सेक्शन है। इसके बाद तीसरा है आपका हिंदी और उसके बाद आपका बच जाता है मैथ वाला सेक्शन यानी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का। तो अप्रोक्सीमेटली आप देख के चलो कि अगर आपके पास हंड्रेड क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव का, तो अगर आप रीजनिंग और एप्टीट्यूड, जनरल एप्टीट्यूड में से अगर आप थर्टी क्वेश्चन भी सही करते हो ना, और आप अगर हिंदी वाले में मान के चलो कि पंद्रह क्वेश्चन बीस में से अगर आप सही कर दिए तो फिर भी आपका फोर्टी फाइव स्कोर हो गया, और मैथ में अगर आप पंद्रह कर दिए तो आपके साठ स्कोर हो गया। मतलब अगर हर एक सेक्शन में आप पंद्रह पंद्रह भी क्वेश्चन करोगे तो दोस्तों साठ नंबर हो जाएगा, और साठ नंबर पे आपका जो कॉल लेटर है टाइपिंग टेस्ट के लिए यानी स्किल टेस्ट के लिए वो आ जाएगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, ठीक है। तो स्पेशली आपको ट्राई करना है कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करो, और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये एसएससी नहीं है कि इसमें नॉर्मलाइजेशन वगैरह होगा, ठीक है। इसमें आपको ट्राई करना है कि आप निगेटिव मार्किंग के चक्कर में ना जाओ, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। दूसरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि दोस्तों पेपर में आपके दो सेक्शन जो होंगे इसमें आपके बाईलिंगुअल रहेंगे, ठीक है, यानी आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर रहेगा। तीसरी चीज़ की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप सभी के मन में अभी तक डाउट चलते आया है कि क्या आपका जो पेपर है होने वाला है उसमें क्या जनरल एप्टीट्यूड का सेक्शन रहेगा या फिर आपके जनरल नॉलेज का, ठीक है। तो इसका सवाल का जवाब दोस्तों यही है कि जैसा कि आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो कि यहाँ पे जो आपका एडमिट कार्ड अगर आप डाउनलोड किए होगे तो उसमें आप देखोगे कि नीचे में टेन, इलेवन, ट्वेल्व ये तीन चीज़ देखना, ठीक है। तो ट्वेल्थ नंबर आपको देखना है कि इसमें बताया गया है कि आपके लिए जो मॉक टेस्ट है ये सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, ठीक है। आप इसको देख सकते हो कि यहाँ पे क्या आपके जीके जीएस का सेक्शन है या फिर यहाँ पे जनरल एप्टीट्यूड का सेक्शन है। स्पेशली दोस्तों जनरल एप्टीट्यूड का ही सेक्शन है, लेकिन जीके जीएस जिन्होंने भी पढ़ा है अभी तक किसी भी चैनल से, यूट्यूब वाले से, काफ़ी लोग मैराथन अटेंड कर रहे थे, तो भाई मैं कुछ नहीं बोलूँगा, आप पेपर देख करके एक बार आपको पता चल जाएगा। उससे पहले आप एक बार इसको देख लो, ठीक है। आप डेमो टेस्ट देख लो, मॉक टेस्ट, मॉक डेमो देख लो, उसके बाद आपको क्लियर हो जाएगा ये चीज़। तीसरी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों कि जितने लोगों का भी पेपर है, आप प्लीज़ इस नंबर पर नंबर नोट कीजिए, seven zero seven nine four eight four three nine six. इस नंबर पे पर्सनली आप मुझे व्हाट्सअप कीजिए ताकि जो आपके रिव्यू हैं मैं और लोगों तक पहुंचा सकूं जिनका अगला दिन पेपर है, ठीक है। मैं आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपका पेपर है, चाहे आपका पूरे भारत में कहीं से भी वीडियो देख रहे हो, तो दोस्त आप एक बार ट्राई करना कि आप इस नंबर पे कांटेक्ट करो, व्हाट्सअप करो, और जो आपके क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ रहे हैं और स्पेशली जिनका भी पेपर 22 तारीख को हो, प्लीज़ आप इन्फॉर्म ज़रूर करना, बताना कि किस तरह के पैटर्न, किस तरह के क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं, ताकि और भी जो स्टूडेंट हैं उनकी थोड़ी सी मदद हो सके। तो बेसिकली दोस्तों यही थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, और बेसिकली जो वीडियो बनाने का मेरा मन मकसद था वो यही था, जीके जनरल नॉलेज और जनरल एप्टीट्यूड, इसमें आपके कन्फ्यूजन को दूर करना कि कौन सा आएगा, ठीक है। तो आप एक बार मॉक डेमो देख लो यहाँ पे, उसके बाद आपके मन से ये चीज़ क्लियर हो जाएगा। तो ऑल द वेरी बेस्ट दोस्तों, और आई होप कि भगवान करे कि आपका सिलेक्शन हो जाए इस बार। और आपको ट्राई करना है कि आप जितना अटैम्प्ट करो राइट ही अटैम्प्ट करो, आप ज़्यादा रिस्क मत लेना। अगर आप मान के चलो कि अगर आप 55 से 60 स्कोर कर रहे हो, ठीक है, आपने स्कोर क्वेश्चन टिक कर दिया, तो उसके बाद आप रिस्क मत लेना, क्योंकि अगर रिस्क लोगे तो फिर आप प्रॉब्लम में फंस जाओगे, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से आपके जो हैं आप लोगों के अपडेट, स्पेशली फर्स्ट शिफ्ट का जो रिव्यू लेकर के। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, ऑल द वेरी बेस्ट.